तो दोस्तों एक थ्योरम जो कि मेरे से बहुत लोग पूछते हैं, वो फर्स्ट थ्योरम है चैप्टर ट्रायंगल्स की। थ्योरम को हम basic proportionality theorem यानी BPT भी बोलते हैं और इसी थ्योरम को हम थेल्स थ्योरम से भी जानते हैं गाइस। थ्योरम बोलती है if a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersect other two sides in distinct points. इसका मतलब क्या है कि अगर एक लाइन एक ट्रायंगल के अंदर अगर हम एक लाइन को पैरेलल ड्रॉ कर दें, if a line is drawn parallel, parallel मतलब कुछ इस तरीके से, तो हम ले लेते हैं एक ट्रायंगल ए बी सी, इसके अंदर हमने एक लाइन पैरेलल ड्रॉ की डी ई, ठीक है, to one side of a triangle. If a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersect other two sides, एक ये लाइन हमारी B C से पैरेलल है और ये इंटरसेक्ट करती है A B को D पे और A C को E पे। Intersect other two sides in distinct points, the other two lines are divided in equal ratio. तो इसके अंदर हमारे को दिया क्या हुआ है पहले देख लीजिए, आपको थोड़ा सा आराम से समझा देते हैं। इसके अंदर एक ट्रायंगल दिया हुआ है ए बी सी, इस ट्रायंगल के अंदर एक लाइन पैरेलल ड्रॉ की गई है डी ई, जो कि ए बी और ए सी को क्या करती है, इंटरसेक्ट करती है। ये वाली जो इंटरसेक्टिंग वाली लाइंस हैं ये दोनों डिवाइड होंगी इक्वल रेशो में। तो हमारे पास गिवन होगा इसके अंदर क्वेश्चन के अंदर that D E is parallel to B C। Clear है? हमें प्रूव करना है रेशो का मतलब क्या होता है, हमें रेशो में बताना है कि A D upon D B का जो रेशो है वो इक्वल होगा A E upon E C के रेशो के। तो इसको थोड़ा सा प्रूव करने के लिए हमारे को दो मिनट की कंस्ट्रक्शन चाहिए होगी। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, कंस्ट्रक्शन करेंगे। हम कंस्ट्रक्ट करेंगे D M perpendicular A E पे या ए सी पे, जो आप बोलना चाहें, और E N perpendicular A B पे या ए डी पे, जो बोलना चाहें। क्लियर है? तो ई एन हमने परपेंडिकुलर बनाया ए बी के और डी एम हमने परपेंडिकुलर बनाया ए सी के। दूसरा हमने कंस्ट्रक्शन किया, हमने ज्वाइन कर दिया बी को ई से और सी को डी से। अभी तक हमारे को क्या दे रखा है, एक ट्रायंगल दिया हुआ है जिसके अंदर एक लाइन पैरेलल है दूसरी लाइन के। हमें प्रूव करना है A D upon D B को A E upon E C के। कंस्ट्रक्शन किया हमने D M perpendicular to A C and E N perpendicular to A B, right. इधर तक क्लियर है? चलो तो आगे चलते हैं। अब गाइस जिस तरीके से मैं कराता हूं इसमें मैं चार ट्रायंगल्स लूंगा। कितने ट्रायंगल्स लूंगा? एक, दो, तीन, चार। तो पहला ट्रायंगल जो मैं लूंगा लूंगा in triangle A D E. आपको दिख गया ट्रायंगल ए डी ई। दूसरा मैं ट्रायंगल लूंगा in triangle A E D. आपको दिख गया ए ई डी, क्लियर है। तीसरा मैं ट्रायंगल बाद में लूंगा, पहले इसको देख लेते हैं। हमें एरिया निकालना है ट्रायंगल ए डी ई का, और एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, half into base into altitude या फिर हाइट। तो हाफ इंटू ए डी ई के केस में बी बेस क्या होगा, ए डी, क्योंकि ई एन इसकी हमने क्या ली हुई है परपेंडिकुलर, तो इसीलिए बेस है हमारे पास A D into E N जो कि है हमारे पास परपेंडिकुलर। अब हमें इसका भी एरिया निकालना है, area of triangle A E D का क्या होगा, half into same base into height. Clear है। इसके अंदर हमारे पास है हाफ इंटू बेस क्या लेंगे हम ए ई, और हाइट क्या लेंगे हम डी एम, क्योंकि ए ई डी भी एक ही ट्रायंगल है और ए डी ई भी है, बट इसके अंदर हमने ये वाली हाइट ली है जो आपको दिख रही होगी डी एम। क्लियर है। तो हमने इसके अंदर हाइट क्या ली है डी एम, क्योंकि डी एम एक हाइट है तो वो ऑब्वियस सी बात है अपोजिट में बेस होगा, that is why A E हमने इसमें बेस लिया है। क्लियर है। अब हम निकालेंगे in triangle B D E के। बी डी ई दिख रहा है, आप अगर गौर करेंगे तो ये जो ट्रायंगल है नब्बे डिग्री से ज्यादा है और इसका जो हमारा परपेंडिकुलर बनेगा वो बाहर बनेगा, क्योंकि जिस भी ट्रायंगल का एंगल नब्बे डिग्री से ज्यादा होता है परपेंडिकुलर बाहर की साइड बनता है। तो इसका जब हम एरिया निकालेंगे, area of triangle B D E, वो कैसे निकलेगा, half into base into height के। इसके अंदर हमारा बेस क्या होगा, हाफ इंटू बेस होगा, क्योंकि ये ट्रायंगल लिया है तो बी डी बेस होगा, इंटू हाइट हमारा ऑब्वियस सी बात है मैंने आपको बता दी हाइट बाहर बन रही है बाहर की साइड, तो इसलिए ई एन इसकी हाइट होगी ई एन। यहाँ पे मैं कोने में आपको बना के दिखा देता हूँ। मान लीजिए एक ट्रायंगल है, उसका एंगल कुछ ऐसा बन रहा है नब्बे डिग्री से ज्यादा, तो उसकी हाइट बाहर की साइड होगी। जूम करके आप देख लीजिएगा, ये इसकी हाइट होगी। क्लियर है गाइस।
चलो अगला जो लास्ट हमारा ट्रायंगल है, ऑब्वियसली बात है अब तक आपको समझ आ गया होगा। अब हमारा ट्रायंगल होगा सी डी ई का। तो in triangle C D E, तो एरिया निकालेंगे हम ट्रायंगल सी डी ई का, फॉर्मूला होगा half into base into height. तो क्या बना हमारे पास, हाफ इंटू बेस क्या होगा सी ई इंटू हाइट क्या होगा डी एम। क्लियर है गाइस? इक्वेशन नंबर वन बन गई, equation number two, equation number three, equation number four. यहां तक करना बहुत आसान है, इसके आगे कुछ चीजें मुश्किल हो सकती हैं। वो कैसे हमें इन ट्रायंगल्स को सेट करना है ताकि हमारा फाइनल प्रोडक्ट बन के आ सके। अब यहाँ देखिएगा ई एन जिस ट्रायंगल का परपेंडिकुलर है, आपको वो दो ट्रायंगल्स लेने हैं जैसे कि ए डी ई और बी डी ई। तो मैं आगे आपको दिखाता हूँ, इसको आप ध्यान से लिख लीजिए, फिर इसके आगे आप बढ़िएगा, ठीक है। अब हम दो ट्रायंगल्स को कंपेयर करने वाले हैं। हम पहले जो आपने अगर इक्वेशंस देख ली हों उसमें हम दो इक्वेशंस लेंगे। एक इक्वेशन लेंगे हम बाय डिवाइडिंग इक्वेशन, पिछली वाली देखिएगा वन एंड थ्री, ठीक है। तो area of triangle A D E जो कि इक्वेशन नंबर वन थी, हम डिवाइड कर रहे हैं इसको इक्वेशन नंबर थ्री से, जो कि है area of triangle B D E. तो area of triangle A D E क्या है, half into A D into E N, और ये क्या है half into B D into E N. E N से ई एन कट गया, हाफ से हाफ कट गया, हमारे पास बचा A D upon B D. Clear है? तो इक्वेशन नंबर फाइव मान लेते हैं इसको। अब हम डिवाइड करेंगे बाय डिवाइडिंग इक्वेशन नंबर two और बचे कौन सी फोर। तो इसके अंदर भी area of triangle A E D divided by area of triangle C D E, तो क्या बनेगा half into A E into D M divided by half into C E into D M. मैंने इन दोनों को जानबूझ के एक दूसरे से डिवाइड किया है ताकि ये दोनों कट जाएं। अब हमारा ये दोनों कट रहे हैं, पहला एंड दूसरा बन के आया A E upon C E, equation number six. Gate बंद कर दो, ठीक है। तो हमारे पास अब इक्वेशन नंबर फाइव है एंड इक्वेशन नंबर सिक्स है। गाइस इसके अंदर एक चीज आपको और बताऊंगा मैं कि हमारा एरिया, अब आपको यहाँ साइड में ट्रायंगल बना के दोबारा दिखा देता हूं।
तो इसके अंदर हमारा ए बी सी ट्रायंगल था, डी ई पैरेलल था। अब यहाँ देख लीजिए कि ट्रायंगल ए डी ई का एरिया ए ई डी के इक्वल होगा। हमारे ट्रायंगल ए डी ई का एरिया इक्वल होगा area of triangle A E D के। क्यों? क्योंकि ये ट्रायंगल क्या है, ऑब्वियसली बात है सेम ट्रायंगल्स हैं। दूसरी चीज, हमारा area of triangle B D E किसके इक्वल होगा, area of triangle C D E के, क्योंकि ये सेम बेस पे हैं D E and same parallel lines के बीच में है, जो कि है D E is parallel to B C. Clear है गाइस? तो अब हमारे दो एरियाज इक्वल हो गए, area of A D E A E D के इक्वल हो गया, मतलब A D E A E D के इक्वल हो गया, बी डी ई इसके इक्वल हो गया। क्लियर है? तो इसका मतलब area of triangle A D E equal हो गया area of triangle A E D के, तो इन दोनों के रेशियोज भी इक्वल होंगे। Area of triangle B D E equal हो गया ratio of area of triangle C D E के। क्लियर है गाइस? तो इसका रेशियो क्या बना के आया था हमारे पास, A D upon B D is equal to A E, इसका रेशियो यहां से अपॉन सी ई। यही तो यही चीज गाइस हमारे को प्रूव करनी थी। तो इसे हम बोलते हैं basic proportionality theorem, जो कि ट्रायंगल्स चैप्टर की मेन थ्योरम है।